पानी पी ले पानी पी ले।
पानी पी लो। थोड़ा। जिस दिन वीर भाई और बुलबुल भाभी आएँगे ना हर एक चीज़ का हिसाब होगा।
सृष्टि!
Mera Balam Thanedar के आज के एपिसोड में हम देखेंगे कि संपूर्णा बुलबुल को वीर की डेड बॉडी दिखाती है। तभी बुलबुल की नज़र वीर के हाथ पैर पड़ती है, जिसमें वीर ने फिंगर क्रॉस की हुई है। तो बुलबुल बहुत खुश होती है और वर्णिका को कहती है, जैसा मैं तुम्हें कहती हूँ, तुम मेरे साथ ऐसे ही नाटक कर। तभी बुलबुल संपूर्णा को पीटने लग जाती है और संपूर्णा के आश्रम की दूसरी लेडीज जाकर संपूर्णा को बचाती है और बुलबुल से डरकर संपूर्णा भाग जाती है। कहती है, ये तो अपने पति के कारण पागल हो गई है। तब बुलबुल वीर की और अपनी पुरानी बातें याद करती है कि थानेदार सारे नाटक किया हुआ है कि वह मर चुके हैं जो कि वह ज़िंदा है। उधर दृष्टि वीर की फैमिली को परेशान करती है। संपूर्णा दृष्टि के लिए पोहा बनाकर लाती है और दृष्टि खाती है तो जानबूझकर थोड़ी फेंक देती है। कहती है, दृष्टि इसमें तो नमक ज़्यादा है। फिर विशेष आता है, विशेष कहता है, यह क्या है दृष्टि? तो विशेष पोहा खाकर कहता है, इसमें तो कोई भी नमक नहीं है ठीक ठाक तो है। तभी दृष्टि कहती है, मुझे मेरी सास को परेशान करने में मज़ा आता है। दृष्टि पोहे में नमक ज़्यादा डाल देती है और वाणी से कहती है, तुम नाच के दिखाओ, तुझे डांस करने का बहुत शौक है। अगर तू डांस नहीं करेगी तो मैं तुम्हारी माँ को यह नमक वाला पोहा खिला दूँगी। वाणी कहती है, तुम ऐसे कैसे कर सकती हो जब तुझे पता है कि मम्मी पापा को बीपी की दिक्कत है। फिर भी वाणी डांस करने लगती है। राशि वीर के पास आती है और वीर को बताती है कि संपूर्णा बहुत खतरनाक है। आज से पहले उसने वह सारे लड़कियों को भेजा है और धंधा काफ़ी समय से चला रही है। उसने कोई भी लड़की नहीं छोड़ी। आज तो कोई भी पुलिस उसका पता नहीं लगा सकती। राशि कहती है, मुझे ऊपर से ऑर्डर मिले हैं, इससे ऊपर मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं कर सकती। राशि कहती है, जितना प्यार तुम बुलबुल से करते हो उतना ही प्यार वह भी तुमसे करती है। वीर कहता है, मेरे पास पैसे नहीं हैं, पर मैं अपनी पूरी जान लगा दूँगा बुलबुल को बचाने के लिए। तभी वीर का दोस्त आता है और कहता है कि आज संपूर्णा बुलबुल और लड़कियों का सौदा करने वाली है। वीर कहता है, मुझे उस आदमी को बुलाना होगा जिसने मेरा हर समय साथ दिया है। उधर वाणी डांस करती है जिसे देखकर दृष्टि बहुत खुश होती है। दृष्टि जबरदस्ती संपूर्णा को पोहा खिला देती है। vayu जिला को कहता है, जिस दिन वीर भैया और भाभी आएँगे ना, तेरा पूरा हिसाब लेंगे। दृष्टि गुस्से में vayu को थप्पड़ मार देती है। संपूर्णा बुलबुल और वर्णिका के लिए नई ड्रेस लेकर आती है और कहती है, बाहर से हमारे मेहमान आने वाले हैं, जल्दी से तैयार हो जाओ, ज़्यादा टाइम नहीं है। संपूर्णा और रतन वहाँ से चले जाते हैं। वर्णिका कहती है, चाचा मुझे बहुत डर लग रहा है, अगर चाचू ना आए तो।
बुलबुल कहती है, कोई बात नहीं, तेरी चाची जरूर आएगी। जब तक वह आएंगे उससे पहले तुम्हारी रक्षा मैं करूंगी। बुलबुल कहती है, आज के दिन अगर मैं संपूर्णा को खून के आंसू न रुलाया तो मेरा नाम बदल देना। दृष्टि रतन को फोन करती है। रतन कहता है कि दृष्टि, वीर मर गया है और बुलबुल वह नहीं आएगा, तुम अपने ससुराल में ऐश करो। दृष्टि बहुत खुश होती है। तभी वीर अपने पापा के पास फोन करता है और उसे सारी बात बताता है। वीर के पापा कहते हैं, जैसे तुम कहोगे वैसे ही करूंगा बेटा। दृष्टि अंदर आती है और कहती है, वीर मर गया है। फिर दृष्टि के सामने सुलक्षणा भी नाटक करने लगती है और जोर जोर से रोती है, वीर मेरा बेटा नहीं रहा। उधर वीर के पापा दृष्टि के सामने हाथ जोड़ते हैं और वीर से मिलने की बात करते हैं। दृष्टि कहती है, चलो आपका बेटा गया है, एक दिन की छुट्टी ले लो। तभी सुलक्षणा खुलासा करती है और कहती है, किसी ने सच ही कहा है, समय बदलते देर नहीं लगती और अब तुम्हारा भी समय बदलने वाला है। उधर बुलबुल सारी लड़कियों को नाटक सिखाती है कि ग्राहकों के सामने कैसे पेश आना है और क्या नाटक करना है। बुलबुल अपना हाथ आगे बढ़ाती है और कहती है, तो अब तुम तैयार हो? सब लड़कियां बोलती हैं, हाँ दीदी, हम तैयार हैं। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।